नमस्ते प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल और फेसबुक पेज पे। तो होली आ गई है, सभी के घरे में गोजिया अलग अलग मिठाइयाँ बनती हैं। वैसे ही हमारे घर पे thekoa भी बनता है, ये मेरे माता जी को बहुत पसंद है। हालाँकि यही बनाती थी, लेकिन इनकी तबीयत ठीक नहीं है तो हम सब मिलके बनाते हैं। और आशा करती हूँ आपके घर पे रोज़ दिवाली होली मनती रहे। तो हम thekoa बनाएँगे एकदम देहाती स्टाइल में, जैसे हमारे घर पे बनता है। जब भी बहू बेटियाँ अपने ससुराल जाती हैं तो thekoa मिठाई के साथ ज़रूर दिया जाता है। तो हम बनाएँगे इसे गेहूँ के आटे के साथ। एक किलो यहाँ पे हमने गेहूँ का आटा लिया है, एक चम्मच सौंफ डाला है और आधा चम्मच के तकरीबन खाने वाला सोडा डाला है यहाँ पे। अब दो से तीन मुट्ठी हमने नारियल का बुरादा डाला है। अब इसके बाद हमने लिया है एक किलो हमारा आटा था तो आधा किलो हम चीनी लेंगे और उसे अब इन सभी चीज़ों को आराम से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमने यहाँ पे चीनी लिया है, तकरीबन दो ग्लास इसमें हम पानी ऐड करेंगे आटा गूंथने के लिए। तो चीनी को इसमें घुलने देते हैं, यानी डिज़ोल्व होने देते हैं, अच्छे से मिक्स कर देंगे। पाँच मिनट इसे रेस्ट देने के बाद हम आटा गूँथेंगे। यहाँ पे चीनी घुल गई है तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए चीनी का इसे अच्छे से हम आटा लगाएँगे। आटा हमें एकदम सॉफ्ट लगाना है, ज़्यादा यहाँ पे कड़क आटा नहीं लगाना, एकदम पिलपिला वाला आटा लगाना है, गो गीला रहेगा ये। और धीमे धीमे इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसे मिक्स करेंगे, यानी कि आटा लगाएँगे। तो धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा ही इसे चीनी अच्छे से नीचे जो बैठी है उसे मिक्स करते जाएँगे और यहाँ पे आटा हम लगाते जाएँगे। तो आटे की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा है तो इसमें थोड़ा टाइम लगेगा और अच्छे से इसे हम मिक्स करते जाएँगे और एक साथ ये हमें नहीं ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा डालते जाएँगे। और यहाँ पे मेहनत का काम है थोड़ा, और अच्छे से मसलते जाएँगे और दोनों हाथों से इस तरह हम इसे गूंथते जाएँगे, तब thekoa बहुत ही सॉफ्ट बनता है। और यहाँ पे तीन से चार मिनट आटा की गुताई हो गई है और देख सकते हैं कि सारा चीनी का पानी है वो सारा का सारा इसमें ख़त्म हो गया है। मतलब आधा किलो चीनी इसके अंदर लग गई है और इसे हम आटा लग गया है। अब इसे दस घंटे के लिए रेस्ट देंगे। आप आटा देख सकते हैं किस तरह से हमने गुथा है और दस घंटे बाद हमने इसकी फिर से पिटाई करना <laughs> यानी इसे सानना शुरू कर दिए हैं। और पाँच से दस मिनट फिर से इसे गुथेंगे और अच्छे से इसकी मालिश करते रहेंगे ताकि आटा हमारा एकदम सॉफ्ट और फ्लफी बनके तैयार हो जाए। और आटा आप देख सकते हैं कि एकदम हमने एकदम नरम लगाया और इसकी खूब गुताई की है। अब यहाँ पे आटा हमारा लग के तैयार हो गया है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हाथों पे पेड़ा लेना है। आप आटे की देख सकते हैं कितना लचीला और सॉफ्ट आटा हमने बनाकर तैयार किया है। हाथों पे थोड़ा सा पानी लगाते हुए पेड़ा सा तैयार करेंगे हम। आपको जितना बड़ा बनाना है उतना बड़ा आप यहाँ पे बना सकते हैं thekoa.
और हाथों पे गोल इस तरह करते हुए यहाँ पे हमने एक प्लास्टिक की शीट ली है।
इस तरह प्लास्टिक।
प्लास्टिक के अंदर इसे डाल देना है और हाथों की हथेलियों से इस तरह दबा लेना है। दबाते जाएँगे, ये बड़ा होते जाता है। हालाँकि बीच में की क्लिप थोड़ी सी डिलीट हो गई है और इस तरह से दबाएँगे तो ये अच्छे से बन जाता है। अब इसे प्लास्टिक से निकाल के इस तरह से आकार देते हुए तेल में टेम्परेचर चेक करने के लिए थोड़ा सा हम लोई काट के इसमें थोड़ा सा मिनी ठुकवा <laughs> बनाएँगे और देखेंगे तेल अच्छे से गर्म है कि नहीं। उसके बाद हम इस thekoa को डालेंगे उसके अंदर। तेल अच्छे से गर्म हो गया है और फ्लेम इसका मीडियम टू हाई रखना है और एक एक thekoa अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है और ये जाते ही अच्छे से फूलने लगेगा। तो इसी तरह हम सारे बना लेंगे और जो thekoa है इसे दबाते जाएँगे। ये देखिए अच्छे से फूलते जाता है। तो किसके किसके घर में thekoa पसंद किया जाता है कमेंट में ज़रूर बताएगा। अगर यहाँ तक आपने वीडियो देखी है तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना। ये देखिए एक एक thekoa अच्छे से लाल होता जाएगा, एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी बनेगा और ये फूलते जाएगा। तो हर एक thekoa फूलेगा। इसी तरह सभी thekoa बनाकर हम रेडी कर लेंगे। ये देखिए एकदम लाल लाल thekoa बनाकर फ्राई कर लेना है हमें। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। सुपर टेस्टी सुपर हेल्दी ये thekoa है क्योंकि हमने इसे आटे से बनाया, मैदे का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है। आप देख सकते हैं मैदे की तरह सॉफ्ट सॉफ्ट और फूल के तैयार होता है ये। तो इस thekoa को हमारे घर पे अचार के साथ भी, आम के अचार के साथ इंजॉय किया जाता है, आलू की सब्जी के भी साथ इंजॉय किया जाता है। आपके घर पे इसे किसके साथ खाया जाता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये देखिए कितने मस्त फूले फूले से thekoa हमारे बनके तैयार हो गए हैं। तो है ना मज़ेदार। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। रखे अपना।